हेलो फ्रेंड्स कुक वेट टेस्ट चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है आज हम बनाएंगे राजमा राजमा तो फ्रेंड्स सभी को पसंद आते हैं ये बच्चो और बड़ो सभी के फेवरेट होते हैं मैंने इसे बॉयल ड्राइस के साथ सर्व किया है खिले खिले बॉयल और चार से पाच घंटे के लिए हम इसे बिगो कर रख देंगे वैसे तो फ्रेंड्स हम ऐसे भी बना सकते हैं लेकिन बिगो कर बनाने से टेस्ट कई गुना बढ़ जाता है और हमारी गैस भी कम लगती है बॉयल करने के लिए कुकर में हम राजमा डाल देंगे और पानी ड चार विसल दिला कर हम इसे बॉयल करेंगे तीन से चार विसल आने के बाद हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे अभी हमें राजमा को 60-70% तक ही बॉयल करना है पूरा बॉयल नहीं करना ये देखिए फ्रेंड्स राजमा हमारे लगभग 70% तक बॉयल हो गई है बाकी हम बा बाका लगाने के लिए कड़ाई में कुकिंग ओल डालेंगे ओल जैसे ही गरम हो जाए हम इसमें एक तेज पता डाल देंगे एक चोथाई चोटा चमच हम इसमें हिंग डाल देंगे हिंग से फ्लेवर भी भोती बढ़ी आता है जिन लोगों को डैजेस्ट करने में प्रोब को भून लेंगे यह देखिए फ्रेंड्स प्याज हमारे सोफ्ट हो गए हैं इस स्टेज पर हम एक चमच अध्रक और लसन का पेस्ट डालेंगे अगर आप लसन नहीं खाते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं मिक्स करेंगे अब low to medium flame पर हमें इसे continue चलाते वे भूनना है क्योंकि अध्रक लसन का पेस्ट डालने से मसाला हमारा कड़ाई में चिपकने लगता है प्याज के golden brown कलर होने तक हम इसे भूनेंगे ये देखिए friends प्याज हमारे golden brown हो गए हैं अब gas की flame को low कर लेंगे और इसमें आदा चोटा चमच हल्दी powder डालेंगे एक से डेट चोटा चमच हम इसमें धनिया powder डालेंगे स्वादा नुसार नमक डालेंगे नमक थोड़ा ध्यान से डालें हमने पहले भी नमक का यूज किया था एक चोटा चमच लाल देगी मिर्च पाउडर डालेंगे इससे सबजी में कलर पढ़िया आता है एक चोटा चम तो मसाले हमारे जल सकते हैं अब हम इसमें टमाटर का पेस्ट डालेंगे ये मैंने तीन टमाटर को ग्र scratched किया हucा है अच्छे से मिक्स करेंगे अब हम इसमें एक हरी मिर्च और हाथ पे क्रश करके थोड़ी सी कसूरी मेथी डालेंगे कसूरी मेथी डालने से राजमा में टेस्ट बहुती बढ़ी आता है मिक्स करेंगे अब हम मसाले को तब तक भूनेंगे जब तक ओयल मसाले से अलग ना हो जाए गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और तीन से चार मिनट के लिए इसे ढखकर पकाएंगे ये देखिए फ्रेंड्स मसाला हमारा अच्छे से कुक हो गया है और ओयल भी मसाले से अलग हो गया है कितना बड़िया मसाला हमारा बंकर रेडी वह है अब गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इस मसाले को हम अपने राजमा वाले कुकर में डालेंगे राजमा तो फ्रेंड्स आप बनाते ही होंगे एक बार इस रेसिपी को फोलो करके राजमा जरूर बनाएं आपको भी भोती पसंद आएंगे अब हम इसे मिक्स कर देंगे अब हम इसमें पानी ओर डालेंगे क्यूंकि हमने इसे बॉयल दुबारा करना है ये मैंने उसी तड़के वाली कड़ाई में ही पानी मिलाकर मिक्स किया है ताकि हमारा तड़के वाला मसाला वेस्ट ना हो अब ह इसल आने के बाद 15-20 मिनट के लिए इसे लो फ्लेम पर पकाएंगे। लो फ्लेम पर पकाने से राजमा भहुती टेस्ची बनते हैं। ये देखिए फ्रैंड्स कुकर हमारा ठंडा हो गया है। राजमा हमारा बनकर रेडी है। बहुती बड़िया खुश्बू आ रही है। बहुती टेस्ची राजमा हमारे बने हैं। अब हम इसमें आदा छोटा चमच गरम मसाला डाल देंगे और बारी कटा वाहरा धनिया डाल देंगे। मिक्स कर देंगे। राजमा को मैने बाओल में निकाल लिया है। बोईल्ड राइस के साथ हम इसे सर्फ करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स कितने बड़िया राजमा हमारे बनकर रेडी होई है। वॉयल्ड राइस की रेसिपी आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, हाथ और फ्रेंड्स मसालेदार पंजाबी राजमा की रेसिपी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं, वीडियो को लाइक करें, अपन करिट प्रेंडर से κα्या ज़क्सावबी रादित्वाद हैं, युझा झाले आपको की रेसिपी का टेएंस प्रेंड़ हूआ हैं, सहींग्यों पर रादिख सकता हैं, वी दितना हैं, वीडियों कि रेसिवाग जाविग एको फिले सकतता हैं, वीगिवादाओ कि प्रीशन द